मदप्रदेश में उठे सियासी तूफान के बाद राजिस्थान के सियम अशुक घैलोत ने ट्वीट कर जोती रादित्य सिंधिया पर निशाना साधा है घैलोत ने लगातार दो ट्वीट कर कहा कि सिंधिया ने जनता के भरोसे और विचारधारा को धोका दिया है और साबित किया है कि ऐसे लोग सत्ता के बिना नहीं रह सकते हैं सियम अशुक घैलोत ने ट्वीट पर सिंधिया के इस फैसले के आलोचना करते हुए कहा कि सिंधिया ने लोगों के विश्वाश के साथ साथ विचारधारा से भी विश्वाश खात किया है ऐसे लोग साबित करते हैं कि वे सत्ता के बिना काम्याब नहीं हो सकते ऐसे लोग जितना जल्दी छोड़ जाएं बहतर है CM कहलोत ने कहा कि ऐसे समय में जब देश संकट में हो पीजेपी के साथ हाथ मिलाना एक नेता की राजनीतिक महत्वकांशाओं को परिलक्षित करता है उन्होंने आरोप लगाया कि बीजेपी अर्थविवस्ता लोगतांत्रिक संस्थानों और देश के सामाजिक तानेबाने को तहस नहस कर रही है